नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी विद रतन चैनल में। तो आज जो मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ, इसके अंतर्गत मैं आपके साथ बताऊंगा H P J O I T का जो भी रिक्रूटमेंट रूल है कि क्या इसके अंदर पे स्केल होता है, इसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है और आगे प्रमोशन का इसमें क्या चैनल है। आ, मैं को उम्मीद है कि मैक्सिमम जो एस्पिरेंट्स हैं जो तैयारी कर रहे हैं उनको इसके बारे में पता होगा, लेकिन जो अभी प्लस टू करके आए हैं या फिर जो ग्रेजुएशन करके निकले हैं और जो चाहते हैं कि हम जे ओ I T की भर्ती में शामिल हो, तो उनके लिए ये नियम को जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसी पर्पज़ से मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ, इसको आप अंत तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा और कमेंट के ज़रिए हौसला बढ़ाइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हाँ, तो अब हम बात करें पे स्केल के बारे में, तो जब इसकी भर्ती होती है, ठीक है, तो जब उसके बाद में अपॉइंटमेंट होती है तो शुरू में आपको पता है कि कॉन्ट्रैक्ट पीरियड स्टार्ट होता है। तो कॉन्ट्रैक्ट पे जो है वो इनकी सैलरी मिलती है इनको सात हज़ार आठ सौ साठ रुपये पर मंथ। लेकिन ये जो डाटा है ये पुराना है, अभी जो मैंने एक्ट देखे हैं, जो मैंने रूल्स इसमें डाले हैं वो ऑफिशियल एच पी गवर्नमेंट की वेबसाइट से डाले हैं। तो अभी जो है वो सिक्सटी परसेंट जो है वो दिया जाता है, तो अप्रोक्सीमेटली ट्वेल्व थाउजेंड के अराउंड जो है वो पर मंथ सैलरी दी जाती है जब आप ज्वाइनिंग करते हैं, ठीक है। अभी दो साल का टाइम पीरियड है, उसके बाद रेगुलर अपॉइंटमेंट होती है। तो जब आप रेगुलर हो जाएंगे दो साल के बाद तो आपका जो ग्रेड पे होगा वो होगा पाँच हज़ार नौ सौ दस से बीस हज़ार दो सौ और उन्नीस सौ पचास रुपये आपका ग्रेड पे होगा, ठीक है। उसके बाद अब हम बात करते हैं कि प्रमोशन चैनल क्या है। कई बार कई क्वेरीज आती हैं कि जे ओ I T के अभी तक प्रमोशन चैनल नहीं बना हुआ है और इसमें आगे क्या बेनिफिट है। जैसे पहले क्लर्क में जाते थे तो क्लर्क में आगे सीनियर असिस्टेंट वगैरह ऐसी पोस्टें होती थी, लेकिन जब से गवर्नमेंट ने इसको हटा दिया है और जे ओ I T की पोस्ट लाई है तब से ये डाउटफुल रहता है। तो इसी के लिए मैं ये वीडियो में लेकर आया हूँ कि आपका जब आपके मिनिमम पाँच साल हो जाएंगे रेगुलर सर्विस में as a J O I T, ठीक है, तो क्या होगा, पचास परसेंट ऑफ जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट होंगी जे ओ I T की, ठीक है, उनको वो डेजिग्नेशन करेंगे as a junior assistant by placement, मतलब उसमें से फिफ्टी परसेंट जो है वो प्लेसमेंट होगी, ठीक है। और उस टाइम उनका पे बैंड हो जाएगा पाँच साल के बाद दस हज़ार तीन सौ से चौंतीस आठ सौ और छत्तीस सौ रुपये ग्रेड पे। तो ये बात इंपॉर्टेंट है कि पाँच साल के बाद जो है वो फिफ्टी परसेंट जो है वो इनकी प्लेसमेंट जो है वो होती है, ठीक है। मतलब कि दो साल आपके कॉन्ट्रैक्ट के, उसके बाद पाँच साल रेगुलर, मतलब सेवन इयर्स के बाद आप जो है वो नेक्स्ट ग्रेड पे पे जाने के आप हकदार हो सकते हैं, लेकिन वो भी फिफ्टी परसेंट ही, ठीक है। नेक्स्ट अब हम बात करें इसके अंतर्गत कि इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। तो अगर आपने टेन प्लस टू कर रखी है तो आप इस एग्ज़ाम को भर सकते हैं, ठीक है। या फिर आपने टेंथ क्लास की है और साथ में एक या दो साल का डिप्लोमा किया हुआ है आईटीआई से, किसमें, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, या फिर ITS information technology enabled sector में, ठीक है, जो कि नोटिफाई किया गया है director general of employment and training से, ठीक है। आ, आ, या फिर आपने तीन साल का डिप्लोमा कर रखा है कंप्यूटर इंजीनियरिंग में, कंप्यूटर साइंस में, या फिर IT में, पॉलिटेक्निक से किसी भी, तो आप जो है वो इस पोस्ट को भर सकते हैं। अगर आपने बीए कर रखी है, बी कॉम कर रखी है, बीएससी कर रखी है, तो आप नेचुरली एलिजिबल है ही हैं, क्योंकि आपके पास ग्रेजुएशन है। आपके पास प्लस टू होना ज़रूरी है। अगर आपके पास प्लस टू नहीं है तो आपके पास में डिप्लोमा होना ज़रूरी है। ये बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आपके पास डिप्लोमा होना ज़रूरी है। अगर आपने टेंथ के बाद अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आप एलिजिबल हैं, ठीक है। अगर आपने टेंथ के बाद इन चीज़ों में डिप्लोमा नहीं किया जिसके अंतर्गत इन्होंने मांगा हुआ है, ठीक है, IT या फिर कंप्यूटर साइंस में, तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं हैं। ओके दोस्तों, नेक्स्ट अब हम बात करें कि जब आपका इसके अंदर रिटर्न हो जाता है तो उसके बाद आपके पास इसमें टाइपिंग टेस्ट होता है, जिसमें इंग्लिश के अंदर आपको 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड निकालनी पड़ती है, ठीक है। और हिंदी अगर आप यूज़ करते हैं तो उसमें आपको 25 वर्ड पर मिनट की स्पीड निकालनी पड़ती है, तभी आप जो है वो क्वालिफाई करते हैं इस एग्ज़ाम को। उसके बाद हम एग्ज़ाम के Pattern की बात करें तो इसके अंदर एक डायरेक्ट Recruitment होती है, ठीक है, जिसके अंदर एक एग्ज़ाम होगा 200 मार्क्स का, जिसके अंतर्गत 70% जो सिलेबस है वो इन्होंने अब कंप्यूटर साइंस का कर दिया है, मतलब computer science, computer application, IT, IT enabled sector हो गया, इंफॉर्मेटिव प्रैक्टिस हो गया, ठीक है। इसके मतलब आपका 100% में से 70% जो सिलेबस है वो कंप्यूटर का ही आता है। मतलब अगर आपका कंप्यूटर स्ट्रॉन्ग है तो आपके सिलेक्शन होने के चांसेस जो है वो बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है दोस्तों। आ, तो इस वीडियो के अंतर्गत मैं सिर्फ यही बात लेकर आया था कि क्या इसका एग्ज़ाम Pattern है, क्या इसका पे स्केल है और क्या इसकी एलिजिबिलिटी है। I hope आपको मेरी ये वीडियो जरूर पसंद, पसंद आई होगी। इसको लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।